थे नमस्कार दोस्तों आप का अपना चनल की एहइंग कासायनिक नाम और उनके सुत्र तथा राआइनिक पुछ अमला उनके सुत्रा और रासायनिक सुत्रेंस हैं। इस सुत्र हम लोग इस वीडीओ के माध्यम से जानेगा। है तो दो इससे भी कुछ प्रस्ण है परिच्छा में पूछे जा रहे हैं तो चलिए आई देख शुरू करते हम लोग रसायनिक योगिक रसायनिक नाम रसायनिक सूत्र तो जिप्सम का रसायनिक नाम क्या होता है कैल्सियम सलफेट होता है और इसका सूत्र होता है C A S O 4.2 H 2 O धोने का सोडा का रासानिक नाम क्या है sodium bicarbonate इसका सुत्र क्या होता है तो N A 2 CO 3 खाने का सोडा इसका रासानिक नाम है sodium bicarbonate और इसका सुत्र होता है N A H CO 3 अगला है bleaching powder bleaching powder या ब्रेंजक्चूड इसका रासानिक नाम है calcium hypochloride और इसका सुत्र होता है C A C A C L O का होल्टवाइस caustic soda caustic soda का रासानिक नाम क्या है sodium hydroxide है और इसका सुत्र है NaOH suhaga suhaga का रासानिक नाम है borrex और इसका सुत्र होता है Na2 V407.10H2O अगला है चाक चाक का रासानिक नाम calcium carbonate होता है और इसका सुत्र है आपका C A C O 3 fitkri fitkri का रासानिक नाम है potassium aluminium sulfate और इसका सुत्र होता है K2SO4, AL2, SO4 का THRICE 24, SO2O नीला थोता नीला थोता का रासानिक नाम है copper sulfate और इसका सुत्र होता है C U SO4 suskvrv suskvrv ठोस carbon dioxide और इसका सुत्र है CO2 अगला है sprit क्या है sprit sprit का रासानिक नाम होता है आपका methyl alcohol और इसका सुत्र होता है CS 3 OH बुझा हुआ चूना इसका रासानिक नाम है calcium hydroxide और इसका सुत्र है आपका CA OS hold twice laughing gas laughing gas का रासानिक नाम है nitrous oxide और इसका सुत्र होता है N2O लाल दवा लाल दवा का रासानिक नाम है potassium permagnate और इसका सुत्र है KmNO4 नोसादर नोसादर का रासानिक नाम है ammonium chloride और इसका सुत्र होता है NH4Cl ठीक है सिर्का सिर्का का रासानिक नाम है acetic acid का तनूखोल और इसका सुत्र होता है CS3 CWH अब हम लोग रसाइनिक गैसो के नाम रसाइनिक गैसो के नाम और उनके सुत्र को जानेंगे ठीक है तो व्यूटेन, व्यूटेन का सुत्र क्या होता है C4H10 होता है प्रोपेन, प्रोपेन का सुत्र क्या होता है C3H8 होता है मेथिन का क्या होता है CS4 होता है क्लोरीन का क्या होता है CL2 होता है अगला है क्लोरीन डाइकसाइड CL2 कार्बन मोनो अकसाइड का सूतर क्या है CO है कार्बन डाइकसाइड का CO2 हाइड्रोजन का H2 हाइड्रोजन सलफाइड का H2S अगला है Hydrogen Coolride का HCl Hydrogen Cyanide का HCl Nitrogen Dioxide का N2O Nitrous Oxide का YnO Phosphine का क्या होता है सुत्र? PS3 होता है Ozone का क्या होता है O3 होता है अगला है Ethynal Ethynal का होता है आपका C2S5OH होता है और Ethylene Oxide का होता है आपका C2S4O Sulfur Dioxide का होता है SO2 अब हम लोग रासाइनी क्योगिक और अमल अब रासाइनी क्योगिक और अमल और उनके अमल के सुत्र है तो Sulfuric अमल का सुत्र क्या होता है आपका S2SO4 होता है Sulfuris अमल का क्या होता है S2SO3 होता है हाइड्रोकलोरिक अमल का क्या होता है अगला है अगजेलिक अमल अगजेलिक अमल C2H2O4 ACT का क्या सुत्र होता है तो यह होता है आपका CS3COOH टार्टरिक अमल का सुत्र क्या होता है तो यह होता है आपका C4H6O6 फार्मिक अमल का क्या होता है तो फार्मिकल्प का होता है CS2O2 ठीक है अगला है मार्सल अमल मार्सल अमल का होता है आपका S2, S2 S2, S2O8 लेक्टिक अमल है लेक्टिक अमल का क्या होता है लेक्टिक अमल का होता है आपका C3H6O3 इथिनाल अमल इसका होता है आपका C2H6O नाइटरिक अमलका क्या होता है आपका तो नाइटरिक अमलका सुत्र होता है आपका HNO3 नाइटरस आकसाइड का अमलका क्या सुत्र होता है HNO3 फासफोरिक का अमलका सुत्र क्या होता है तो H3O4P अगला है फासफोरिक अमलका क्या होता है तो H3PO3 होता है बोरिक अमलका क्या होता है सुत्र आपका तो S3BO3 होता है कार्बोनिक अमलका क्या सुत्र होता है तो H2CO3 होता है और एसकॉर्बिक अमलका सुत्र क्या होता है आपका तो एसकॉर्बिक अमलका सुत्र होता है C6H8O6 ठीक है और फोलिक अमलका सुत्र होता है आपका C19, H19, N7, O6 ठीक है और यूरिक अमलकाब का सुत्र होता है C5, S4, N4 और O3 होता है ठीक है तो एरेलो गुर्प D के लिए महत्वपूर वीडियो था अगर वीडियो पसंद आया हो तो आप लोग को तो चैनल वीडियो को सेर करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करेगा धन्यवाद